अभी की खबर है खबरों में स्वदेशी UAV रुस्तम 2 स्वदेशी मानव रहित हवाई वहान यानी UAV रुस्तम 2 के अगस 2023 तक सभी उप्योग करता परिक्षन पूरा करने की उम्मीद है यह एक Medium Altitude Long Endurance यानी M.A.L.E. UAV है रुस्तम UAV के शश्त्रीकरण के लिए एक अलग परियोजना भी चलाई जा रही है इस UAV के Night Flying Trial जल्द ही पूरा होने की उम्मीद है जब क्योप्योग करता परिक्षन जल्द ही आयोजित किये जाने वाले हैं चली जानते हैं रुस्तम 2 के बारे में कुछ बेसिक बाते हैं इसे रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी DRDO की Aeronautical Development Establishment ADE Bangaluru द्वारा डिजाइन और विक्सित किया गया है हिंदुस्तान Aeronautics Limited यानी HAL और भारत Electronics Limited इसके उत्पादन भागिदार हैं इसे निगरानी और टोही यानी ISR भूमिकाओं को पूरा करने के लिए विक्सित किया जा रहा है यह उननत पैलोट के विभिन सयोजनों को ले जाने में सक्षम है पिछले दिसंबर में रुस्तम 2 ने 25,000 फिट की उचाई और 10 घंटे की सहन शक्ती तक पहुँचकर एक मील का पत्थर सैट किया था